ऑटो सेक्टर में साल 2022 काफ़ी अच्छा रहने वाला है, जहां अगले साल नए कस्टमर के लिए इंडियन मार्केट में हर सेगमेंट में एक से बढ़कर एक नए प्रोडक्ट लॉन्च किए जाएंगे। तो वहीं कुछ कारों के न्यू जनरेशन मॉडल और फेसलिफ्ट मॉडल भी सामने आएंगे। अपनी प्रैक्टिकलिटी, ज़्यादा केबिन स्पेस और परफॉर्मेंस के कारण ये कारें काफ़ी ज़्यादा पसंद की जाती हैं। ऐसे में काफ़ी कार मेकर्स आने वाले समय में अपनी ओर से नई नई एस यू वी, एम पी वी कारें भारत में लॉन्च करेंगी। तो आज की वीडियो में हमने कुछ अपकमिंग कारों को डिटेल से कवर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि न्यू वीडियो के अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे।
Tata Altroz DCT Tata Altroz hatchback को जनवरी 2020 में लॉन्च किया गया था। वहीं जनवरी 21 में इसमें एक नया engine option 1.2 litre turbo petrol पेश किया गया था। माना जा रहा है कि जनवरी 2022 में इस इंजन के साथ एक नया gearbox option dual clutch automatic दिया जा सकता है। Tata Altroz DCT मॉडल को इस कार की दूसरी एनिवर्सरी के मौके पर लॉन्च किया जा सकता है। यह DCT transmission 1.2 litre turbo petrol engine के साथ ही पेश किया जाएगा और 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1.2 लीटर टर्बो डीजल इंजन के साथ मैनुअल गियरबॉक्स का एकमात्र ऑप्शन मिलना ही जारी रहेगा। toyota hilux टोयोटा का लाइफस्टाइल पिकअप ट्रक हिलक्स आखिरकार भारत में लॉन्च होने जा रहा है। माना जा रहा है टोयोटा इसे जनवरी 2022 में भारत में लॉन्च कर देगी। यहाँ इस लाइफस्टाइल पिकअप का मुकाबला इसुजु वी क्रॉस से होगा। ये नया toyota Hilux pickup truck I M V two platform पर बेस्ड होगा, जिस पर इनोवा क्रिस्टा और टोयोटा फॉर्च्यूनर भी तैयार की जा चुकी है। इसमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले कनेक्टिविटी के साथ 8 inch touch screen infotainment system दिया जाएगा। toyota Hilux पिकअप ट्रक में 150 bhp की पावर जनरेट करने वाला 2.4 लीटर डीजल इंजन दिया जा सकता है, जो इनोवा क्रिस्टा के इंडोनेशिया वर्जन में बेस लाइन वेरिएंट में दिया जा रहा है। इसके अलावा इसके टॉप वेरिएंट में 204 bhp की पावर जनरेट करने वाला 2.8 लीटर डीजल इंजन दिया जा सकता है। इस इंजन के साथ 2 और 4 व्हील ड्राइव लेआउट के ऑप्शन भी रखे जा सकते हैं। साथ ही ये ट्रक मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के ऑप्शन में आ सकता है। Tata Tiago Tigor CNG tata की चुनिंदा डीलरशिप पर टाटा टिगोर सीएनजी और Tata Tiago CNG की अनऑफिशियल बुकिंग शुरू हो चुकी है। इन दोनों कारों में सीएनजी का ऑप्शन बेस लाइन या मिड वेरिएंट में दिया जा सकता है। इसमें रेगुलर मॉडल वाले 1.2 लीटर नेचुरल एस्पायर्ड पेट्रोल इंजन के साथ फैक्ट्री फिटेड सीएनजी किट दिया जाएगा। हालांकि दोनों कारों में सीएनजी मॉडल में रेगुलर मॉडल के मुकाबले कम पावर और टॉर्क जनरेट होगा। साथ ही इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन मौजूद होगा।
Hyundai Tucson Hyundai Motors Bharat में अपनी ट्यूसोन एसयूवी की टेस्टिंग शुरू कर चुकी है। इस बार ये कार बिना कवर के नजर आई। ऐसे माना जा रहा है कि कंपनी इसे जनवरी 2022 में लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। इस एसयूवी के एक्सटीरियर में बड़े बदलाव नजर आएंगे, जहां ब्रांड की सेंसिंग स्पोर्टनेस डिजाइन लैंग्वेज नजर आएगी। ट्यूसोन न्यू मॉडल में नए डे टाइम रनिंग लैंप्स, नए हेडलैम्प्स और नए डिजाइन की ग्रिल मौजूद होगी। इसके अलावा इस नई एसयूवी में नए alloy blade line tail lights, quad tail lights को कनेक्ट करने वाली एलईडी बार, नए डिजाइन और lower bumper, rear window wiper जैसे एलिमेंट्स नजर आएंगे। फीचर्स के तौर पर नई 2022 टूसोन में 10.3 इंच का dual screen infotainment display, Apple CarPlay और Android Auto integration, two device Bluetooth connectivity, digital instrument cluster, air quality monitoring system, 64 colour ambient lighting जैसे फीचर मौजूद होंगे।